अगर आपने इस वीडियो पर क्लिक कर ही दिया है तो आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आज आपको आसानी से क्लियर होने वाला है घूर्णन गति। गाइज, आपसे पूछा जा सकता है कि ghurnan gati kya hai, ghurnan gati kise kahate hain, या घूर्णन गति से आप क्या समझते हैं, घूर्णन गति की परिभाषा क्या होती है। तो आप बिल्कुल घबराइएगा मत, जो मैं आज के इस वीडियो में बताने वाला हूं वही आपको लिखकर आ जाना है, नंबर आपको मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गाइज, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं घूर्णन गति। ओके, घूर्णन गति जिसे इंग्लिश में कहते हैं रोटेशनल मोशन, ठीक है। आसानी से यहाँ पर देखिए मैंने लिख रखा है कि जब कोई वस्तु स्थिर अक्ष के चारों ओर घूमती है तो इस प्रकार की गति को घूर्णन गति कहते हैं। यहाँ पर उदाहरण में आप देखिए गाड़ी की पहिया की गति। गाइस, गाड़ी का जो चक्का होता है, पहिया का मतलब होता है चक्का, तो गाड़ी का जो चक्का होता है वो घूरते रहता है चारों ओर, लेकिन बीच में जो धूरा होता है क्या वो घूरता है? नहीं घूरता है, वो रुका हुआ रहता है, यानी स्थिर रहता है। तो आप गाड़ी का जो चक्का होता है उसको आप घूर्णन गति में ले सकते हैं, क्योंकि गाड़ी का चक्का घूरते रहता है और बीच में क्या रहता है, उसका केंद्र जो होता है, उसका जो अक्ष होता है वो स्थिर रहता है, यानी रुका हुआ रहता है, ठीक है। उसी प्रकार मैंने आगे लिख रखा है पंखा की गति। अब पंखा भी घूरता रहता है, लेकिन उसका जो बीच वाला होता है क्या घूरता रहता है? नहीं घूरता रहता है। तो आप पंखा की गति को भी घूर्णन गति का उदाहरण ले सकते हैं। और इसके बाद कुम्हार की चाक की गति। कुम्हार का चाक भी घूरता रहता है गोले गोले, लेकिन उसका बीच वाला नहीं घूरता है, स्थिर रहता है। तो ये हमारा कुम्हार का चाक क्या हो जाएगा? घूर्णन गति का उदाहरण। और हाँ, ध्यान दीजिएगा, इसके बाद है लट्टू की गति। लट्टू की गति, गाइस लट्टू की गति भी हमारा घूर्णन गति का उदाहरण है, पर ध्यान दीजिए लट्टू जो होता है उसका बीच वाला स्थिर रहता है लेकिन रुकता नहीं है। जी हाँ, बीच वाला जो रहता है वो स्थिर हो जाता है लेकिन वो रुकता नहीं है, वो नचते रहता है, घूरते रहता है। इसलिए लट्टू की गति भी क्या है हमारा घूर्णन गति का उदाहरण। और हाँ, याद रखिएगा, घूर्णन गति यानी कोई भी चीज होगा वो घूरेगा ही घूरेगा, ठीक है। तो ये चीज आप ख्याल रखिएगा। तो आपसे पूछा जाता है कि ghurnan gati kya hai, ghurnan gati kise kahate hain, घूर्णन गति का क्या मतलब होता है, घूर्णन गति की परिभाषा क्या होता है, तो आप यहाँ पर लिख दीजिएगा जो मैं यहाँ पर बताया हूँ, ठीक है। तो आसानी से आपको आ गया होगा। I hope ये वीडियो आपको समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आ गया होगा तो आप नीचे ज़रूर लिखिएगा। मिलते हैं एक और नए दिन नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।